सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 14 नवंबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो प्रश्न क्या पूछ रहा है, अभी हाल ही में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का खिताब किसने जीत लिया है? आप सभी को पता है किसने जीत लिया, इंग्लैंड ने जीत लिया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 का खिताब। बात करेंगे इंग्लैंड ने किसको हराया, पाकिस्तान को हराया है। याद रखना ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आठवां संस्करण है। इसका जो पहला संस्करण था वो 2007 में हुआ था, जिसको किसने जीता था? हमने जीता था, भारत ने जीता था। वैसे आपको बता दूं इंग्लैंड है ना, दो बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब जीत चुका है, इसको मिला करके। पहली बार इसने 2010 में जीता था और अभी 2022 वाला खिताब जीत लिया। और इसमें सैम कुरेन को प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट चुना गया, ये भी ध्यान रख लो। अच्छा, वैसे केवल इंग्लैंड ही नहीं है जिसने दो बार ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब जीता है, इससे पहले वेस्ट इंडीज भी ये कारनामा कर चुकी है। वेस्ट इंडीज एक तो 2012 में और एक 2016 वाला वर्ल्ड कप जीत चुकी है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। आपको याद है इसी साल आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप जो 2022 में हुए थे वो न्यूजीलैंड में हुए थे, उसको जीता था ऑस्ट्रेलिया ने, उसने इंग्लैंड को हराया था। तो ये भी आप याद रखना। अब क्रिकेट से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट ट्रॉफीज हैं जो अभी हुई हैं, किसने किसको जीता है वो आप जरूर देखें, यहां से प्रश्न बनेगा आपके एग्जाम में। जैसे कि ईरानी ट्रॉफी की बात करते हैं, ईरानी ट्रॉफी जो भी 2022 में हुई उसको शेष भारत ने जीता है सौराष्ट्र को हरा करके। दलीप ट्रॉफी आपने पढ़ा अभी, उसको वेस्ट जोन ने जीता है साउथ जोन को हरा करके। रणजी की बात करें, मध्य प्रदेश ने जीता है मुंबई को हरा करके। और अभी हमने पढ़ा था सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, इसको महाराष्ट्र ने जीत लिया हिमाचल प्रदेश को हरा करके। अभी जो एशिया कप हुआ था, पुरुषों की बात करें जो यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ था, उसको श्रीलंका ने जीत लिया पाकिस्तान को हरा के। और महिलाओं का जो एशिया कप है जो अभी बांग्लादेश में हुआ था, उसको भारत ने जीत लिया श्रीलंका को हरा करके। वहीं आईपीएल की बिल की भी बात कर लेते हैं, अभी 2022 में ये 15वां संस्करण था, भारत में हुआ था। गुजरात टाइटंस ने इसको जीत लिया राजस्थान रॉयल्स को हरा करके। और इस बार कितनी टीमें खेली, 10, दो नई टीमें शामिल हुई थी, एक तो ये गुजरात वाली और एक लखनऊ वाली। और क्रिकेट से और भी संबंधित कुछ ट्रॉफीज हैं, कुछ कप्स हैं जो एज ए STATIC आपकी पूछ लिया जा सकता है, जैसे कि देवधर ट्रॉफी, इसका संबंध आपकी क्रिकेट से है। सी के नायडू ट्रॉफी हो गया, नेहरू कप हो गया, रानी झांसी ट्रॉफी हो गया, सहारा कप हो गया, इन सब का संबंध भी आपका क्रिकेट से है, ये आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र ताशिंग ये किस राज्य में स्थित है? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। तो 15,256 फीट की ऊंचाई पर है ये हिमाचल प्रदेश का ताशिंग गांव, जो कि दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है। अभी 12 नवंबर 2022 को यहाँ पे मतदान हुए थे। एक्चुअली मैं आपको बताऊं तो 2019 के जो चुनाव हुए थे ना, उस समय भी ये न्यूज़ में आया था, हमने पढ़ा भी था। और आपको बता दूं उसके बाद किसी एग्जाम में ये प्रश्न पूछा भी जा चुका है।
और अभी चौदहवीं हिमाचल प्रदेश विधानसभा के चुनाव हुए तो एक बार फिर से ये न्यूज़ में आया और आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आप ये याद रखना। इसी तरह से आपसे और क्या प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे कि दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज कहाँ पे बन रहा है, पूछा जा सकता है, जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी के ऊपर, इसीलिए इसका नाम चिनाब ब्रिज रखा गया है। और चिनाब नदी के तल से इसकी ऊंचाई की बात करोगे तो 359 मीटर ऊंचा है ये ये लंबाई की बात करोगे तो 1315 मीटर है ये। वहीं पूछे दुनिया का भी सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन कहाँ पे स्थापित किया गया, माउंट एवरेस्ट पर। कितनी ऊंचाई पर? 8830 मीटर की ऊंचाई पर। किसने किया? नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी ने। एक प्रश्न मैं आप लोगों के लिए छोड़ के जा रहा हूं, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है ये बता दो आप। और अगर आप हमारे Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो देखते हैं जिसमें हम पुराने छह महीने के Current Affairs का रिवीजन करते हैं, तो वहां पे इस प्रश्न को हम कई बार पढ़ चुके हैं। वैसे अभी आप ट्राई करो बताने की। और आपको याद हो तो पिछले साल हम लोगों ने पढ़ा था कि दुनिया का सबसे ऊंचा रेत महल कहाँ पे बनाया गया था, डेनमार्क में। 21.16 मीटर ऊंचा था वो। उसी तरह से दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क बनाई है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने उमलिंग ला दर्रे पर। दर्रा मतलब माउंटेन पास, कहाँ पर है ये? लद्दाख में है। और दुनिया का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन कहाँ पे बना? हिमाचल प्रदेश के काजा में बना है। और एक और प्रश्न का उत्तर दो, STATIC प्रश्न है ये, एग्जाम में आता है कि विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई पर कौन सी झील है? तो ये है टिटिकाका झील। अच्छा, उत्तर तो मैंने ही दे दिया, आप तो चलो ये बता दो ये है कहाँ पर, किस देश में पड़ती है। महाद्वीप में आपको बता देता हूँ, जो साउथ अमेरिका है वहाँ पे ये पड़ती है। कौन से देश में पड़ती है अब ये बता दो आप। हम बढ़ते हैं आगे। चलो फिर बताओ कौन सा देश 2025 में चौथे कबड्डी विश्व कप की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा इंग्लैंड। यहाँ पे बात हो रही है कबड्डी विश्व कप की, जो कि 2025 में होंगे और ये इसका चौथा संस्करण होगा। कहाँ पे होंगे? तो इंग्लैंड के वेस्ट मिडलैंड्स में होंगे। और ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अब इंपॉर्टेंट क्यों बोल रहा हूं मैं? क्योंकि ये पहली बार है जब कबड्डी विश्व कप एशिया से बाहर होगा, तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो गया ना। अच्छा, पहला कबड्डी विश्व कप आप जानना चाहोगे कब हुआ था और कहां पे हुआ था? तो वो 2019 में हुआ था मलेशिया में। और आपको बता दूं उसमें महिलाओं का और पुरुषों का जो खिताब है वो भारत ने जीता था। अब आप कहोगे दूसरा कबड्डी विश्व कप ये 2023 में होगा और तीसरा वाला 2024 में होगा और चौथा वाला हमने पढ़ा 2025 में होगा इंग्लैंड में। अब आप कहोगे ये तो बताओ 2023 वाला और 24 वाला ये कहाँ पे होगा? डायरेक्ट चौथा वाला बता दिया है 2025 में होगा, इंग्लैंड में होगा। तो भैया अभी इन्होंने 2025 वाला ही बताया है, 2023 वाला और 2024 वाला कहाँ पे होगा ये पता नहीं।
जब इसकी घोषणा होगी, न्यूज आएगी तो आपको पता लग जाएगा। उसके लिए आपको क्या करना है, crack EXAM चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जरूर रख लेना है। अच्छा, आपको बता दूं, वर्ल्ड कबड्डी फेडरेशन के अध्यक्ष कौन है? इंग्लैंड के अशोक दास हैं। आपको याद होगा इस साल प्रो कबड्डी लीग 2022 में जो हुआ था वो इसका आठवां संस्करण था। उसको जीता था दबंग दिल्ली ने पटना पायरेट्स को हरा करके। तो इतना आपको याद रखना है। अब मेरे कुछ प्रश्नों के उत्तर देते जाओ फटाफट फटाफट। जैसे कि अगले साल थर्टी सेवेंथ नंबर के जो नेशनल गेम्स राष्ट्रीय खेल होंगे वो कहाँ पे होंगे? आपने कहा गोवा में होंगे। अभी 2022 वाले कहाँ पे हुए थे? थर्टी सिक्स नंबर के नेशनल गेम्स गुजरात में हुए थे, जिसका मैस्कॉट शुभंकर था सवज। सवज मतलब होता है शावक। इसमें पहले स्थान पे सर्विसेज था, दूसरे पे महाराष्ट्र था। इसी तरह से आपको याद है खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो चौथा संस्करण हुआ था अभी हरियाणा के पंचकुला में हुआ था, जिसका शुभंकर था धाकड़, उसमें टॉप पे हरियाणा था। और अगले साल जो पांचवा संस्करण है वो मध्य प्रदेश में होगा। उसी तरह से खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की बात करें तो अभी इसका दूसरा संस्करण हुआ था बंगलुरु में, उसका शुभंकर मैस्कॉट था वीरा, उसमें टॉप पे जैन यूनिवर्सिटी है जो कि बंगलुरु की ही है। अगले साल जो इसका तीसरा संस्करण होगा वो उत्तर प्रदेश में होगा। और याद रखना 2025 में वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप ये कहाँ पे होगा या कौन सा देश इसको होस्ट करेगा? जापान। जापान के टोक्यो में होंगे ये। और वैसे हमारा लक्ष्य क्या है टीबी को खत्म करने का, तो वो भी है 2025। और आपको बताऊं तो 2025 में जो ICC women's ODI world cup होंगे वो भारत में होंगे। तो ये पॉइंट्स भी आप याद रख सकते हैं। बढ़ते आगे चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में उड़ीसा ने किस दिन को बाजरा दिवस के रूप में मनाया? तो आंसर होगा 10 नवंबर को। तो अभी उड़ीसा सरकार ने 10 नवंबर 2022 को बाजरा दिवस के रूप में मनाया। इस दिन को मनाने का उद्देश्य क्या है? उच्च पोषक और पर्यावरण के अनुकूल खाद्य उत्पाद के रूप में बाजरा को बढ़ावा देना। आपको याद है भारत ने वर्ष 2018 को राष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में मनाया था। और सबसे important United Nation General Assembly ने कहा कि 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा दिवस के रूप में मनाया जाएगा। ये पॉइंट आप जरूर याद रखना, ये एक आध एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, लगने में तो बहुत सिंपल प्रश्न लग रहा है लेकिन इंपॉर्टेंट है। और अभी हमारे बाजरे पर राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन हुआ था कहाँ पे? नई दिल्ली में। बाकी यहाँ पे बात देखो उड़ीसा की है तो ये रहा मैप में उड़ीसा। आपने कहा उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर है और देश का पहला स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर खोला जाएगा भुवनेश्वर में ही। भारत की पहली चेस एकेडमी ये खोली जाएगी भुवनेश्वर में ही में ही। देश का पहला फायर पार्क बना भुवनेश्वर में। मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और गवर्नर हैं गणेशी लाल। आपको बताएं भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम ये आपको मिलेगा उड़ीसा में, उड़ीसा के राउरकेला में बन रहा है, जिसका नाम बिरसा मुंडा के नाम पे रखा गया है। और 2023 में जो हॉकी वर्ल्ड कप है वो यहीं पे होंगे। और बिरसा मुंडा इनके नाम पे इस साल दो बुकें आई थी। एक बुक का नाम है बिरसा मुंडा जनजातीय नायक, उसको लिखा है प्रोफेसर आलोक चक्रवाल ने। और दूसरी बुक है the legend of Birsa Munda, उसको लिखा है तुहीन ए सिन्हा और अंकिता वर्मा ने। वैसे बिरसा मुंडा के नाम पे एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी आपको मिलेगा, लेकिन वो है रांची झारखंड में। और बिरसा मुंडा की जयंती होती है 15 नवंबर को, उस दिन को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये पॉइंट भी याद रखो। और अगर आपसे पूछा जाए ना कि ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट पाने वाला भारत का पहला समुद्री तट कौन सा है, तो वो है गोल्डन बीच, ये उड़ीसा का है। और उड़ीसा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री का निधन हो गया, उनका नाम भी याद रखो, हेमानंद बिस्वाल है। और भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वेधशाला बनाएगा उड़ीसा। अभी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2022 के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक में टॉप पे रहा है उड़ीसा। मतलब राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून लागू करने के मामले में ये टॉप पर है। अभी उड़ीसा की मो बस सेवा को संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। और भारत का पहला ओलंपिक वैल्यूज एजुकेशन प्रोग्राम भी शुरू किया है उड़ीसा ने, ओलंपिक मूल्य शिक्षा कार्यक्रम। बाकी आप जानते हो कोणार्क सूर्य मंदिर ये आपको उड़ीसा में ही मिलेगा। और उड़ीसा के काफ़ी फेमस फेस्टिवल्स हैं, महोत्सव हैं, जैसे कि नुआखाई महोत्सव हो गया, छऊ महोत्सव हो गया, बोईता बंदना महोत्सव हो गया, कोणार्क नृत्य महोत्सव हो गया, बाली जात्रा महोत्सव हो गया, रजा पर्व हो गया, ये सब का संबंध आपके उड़ीसा से है। उस, उसके अलावा याद रख सकते हो आप यहाँ से कि यहाँ पे आपको चिल्का लेक मिलेगी, ये भी इंपॉर्टेंट है, एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की लगून झील है ये। और भारत की पहली रामसर साइट का दर्जा इसी को मिला था 1981 में, ये भी याद रख लो। इसी में नलबाना पक्षी अभ्यारण्य आपको मिलेगा। और कौन सी डॉल्फिन पाई जाती है यहाँ पे? इरावदी डॉल्फिन मिलती है। तो इतने पॉइंट्स आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किस वर्ष को आसियान भारत मैत्री वर्ष घोषित किया गया, तो आंसर होगा 2022। तो वर्ष 2022 को आसियान भारत मैत्री वर्ष के रूप में घोषित किया गया है। क्यों? क्योंकि आसियान और भारत 30 साल की साझेदारी का जश्न मना रहे हैं। अब ध्यान से सुनना, इसी से रिलेट करके, इसी से लिंक करके आपको कुछ पॉइंट्स याद कराने वाला हूं। ये तो हमने बात कर ली मैत्री वर्ष की। अगर आपसे पूछा जाए मैत्री दिवस 6 दिसंबर को मैत्री दिवस के रूप में मना रहे हैं, कौन-कौन? भारत और बांग्लादेश। अगर पूछे मैत्री अभ्यास, मैत्री एक्सरसाइज भारत किस देश के साथ मनाता है, तो थाईलैंड के साथ। और शिनयू मैत्री अभ्यास ये हम करते हैं जापान के साथ, जो कि एक एयर एक्सरसाइज है। तो ऐसे भी याद रखो।
बाकी बात तो आसियान की है तो उसे भी डिस्कस करेंगे। फुल फॉर्म देखो पहले, association of South East Asian nation, मतलब ये दक्षिण पूर्व एशिया के 10 सदस्य देशों का एक राजनीतिक और आर्थिक संघ है। स्थापना हुई थी 1967 में। मुख्यालय आपको मिलेगा इंडोनेशिया में, इंडोनेशिया की कैपिटल जकार्ता। वैसे अब इसकी नई कैपिटल हो चुकी है, वो क्या है? नुसंतारा। ये पॉइंट भी याद रख लो। फिर अब बात करते हैं इसके 10 देश कौन-कौन से हैं। उससे पहले आप मुझे बताओ क्या भारत इसका मेंबर है? तो आंसर होगा इसका भारत मेंबर नहीं है। तो फिर 10 मेंबर कौन-कौन से हैं? Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। अब ये नाम मैंने आपको अल्फाबेटिकली ऑर्डर में अरेंज करके बताए हैं। यहां से आप ये भी याद रख पाओगे आ, कि किस वर्ष में इसकी अध्यक्षता किस देश के पास है। जैसे कि 2022 में इसकी अध्यक्षता कंबोडिया के पास है, 2021 में ब्रुनेई के पास थी, अगले साल 2023 में इंडोनेशिया के पास होगी, फिर आगे लाओस के पास, फिर ऐसे ऐसे आगे चलते जाओ अल्फाबेटिकली ऑर्डर में। और कंबोडिया से आप याद रखना इसका जो नवीनतम सदस्य देश है वो कंबोडिया ही है। और इसी साल आपने पढ़ा होगा अभी पहले आसियान भारत स्टार्टअप महोत्सव का आयोजन हुआ था। कहाँ पे हुआ था वो? वो इंडोनेशिया में हुआ था। तो ये सब बातें याद रखना आप। बढ़ते आगे चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में किस राज्य में मेगा कृषि मेला और प्रदर्शनी ये कहाँ पे शुरू हुई? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश में। तो केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने अभी 11 नवंबर 2022 को मध्य प्रदेश के मुरैना में 3 दिवसीय मेगा कृषि मेला और प्रदर्शनी का आयोजन किया। इस मेगा कृषि मेले का उद्घाटन खुद मुख्यमंत्री, जो वहां के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने किया। साथ ही उन्होंने 103 अमृत सरोवरों का भी उद्घाटन किया। अच्छा, क्या आप मुझे बताओगे अभी बिम्स्टेक कृषि मंत्रियों की बैठक कहां पे हुई थी? भारत में हुई थी। वैसे आप ध्यान रखना अभी पांचवी बिम्स्टेक समिट को होस्ट कौन कर रहा है 2022 में? श्रीलंका। और कृषि नेटवर्क Application के ब्रांड एम्बेसडर बने थे अभी पंकज त्रिपाठी, एक्टर हैं ये। और किसान मोबाइल Application को किसने बनाया था? आईआईटी रुड़की ने। वैसे नाबार्ड ने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए कार्यक्रम शुरू किया था, उसका नाम बता सकते हो? जीवा कार्यक्रम। और भारत का पहला कृषि निर्यात सुविधा केंद्र कहाँ पे कहाँ पे खुला है? पुणे में खुला है। अब बात देखो यहाँ पे मध्य प्रदेश की है तो ये रहा मैप में मध्य प्रदेश, कैपिटल इसकी भोपाल है। और भारत का पहला ई वेस्ट क्लिनिक आपको भोपाल में ही मिलेगा। और भोपाल के हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया, ये भी याद रखो। बाकी मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और गवर्नर कौन है? मंगूभाई छगनभाई पटेल। अच्छा, अभी हम लोगों ने पढ़ा था दुनिया की पहली वैदिक घड़ी कहां पे स्थापित की जाएगी? उज्जैन में।
और अभी उज्जैन में ही महाकाल लोक कॉरिडोर का भी उद्घाटन किया था प्रधानमंत्री जी ने। 2023 में सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन होगा इंदौर में, और ये प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाते हैं? 9 जनवरी को। और देश का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला आपसे पूछेंगे तो ये बन गया है मध्य प्रदेश का मंडला जिला। भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन प्लांट ये मध्य प्रदेश के खंडवा जिला में स्थापित होगा। और अभी भारत का छठवीं बार, लगातार छठवीं बार सबसे स्वच्छ शहर कौन सा बना? इंदौर बना है। वाटर प्लस सर्टिफिकेट वाला पहला शहर भी आपका इंदौर है। एशिया का सबसे बड़ा सीएनजी प्लांट भी बनेगा कहाँ पे? इंदौर में ही। और लता मंगेशकर जी के नाम पे संगीत अकादमी और संग्रहालय का निर्माण होगा इंदौर में ही। और याद रखना, मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में नर्मदा नदी पर ओमकारेश्वर बांध पे बनेगा दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट, जिसकी कैपेसिटी होगी 600 मेगावाट की। अभी मध्य प्रदेश के ग्वालियर में देश के पहले ड्रोन मेले का भी आयोजन किया गया था। और मध्य प्रदेश के जबलपुर में बनेगा देश का पहला जियोलॉजिकल पार्क। और मध्य प्रदेश में भारत की पहली hot air balloon wild life safari की शुरुआत हुई थी बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व से। और मध्य प्रदेश बनाएगा भारत की पहली साइबर तहसील, ये भी याद रखो। अभी मेडिकल की पढ़ाई हिंदी में शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य भी बना है मध्य प्रदेश। लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 ये भी यहाँ पे शुरू हुई है। तो ये सारे पॉइंट्स आप याद रखना, बढ़ते हैं आगे। चलो बताओ, अभी हाल ही में वीरांगना सेवा केंद्र किसके द्वारा शुरू किए गए? तो आंसर होगा भारतीय सेना। तो हमारे वो सैनिक जो युद्ध या सैन्य अभियानों में शहीद हो गए, तो अब उनकी विधवाओं को, यानी कि उनकी जो पत्नियां हैं, उनको वीर नारी कहा जाएगा। और उनके कल्याण और शिकायतों के लिए सिंगल विंडो वीरांगना सेवा केंद्र सुविधा शुरू की गई है। किसके द्वारा? भारतीय सेना के द्वारा, ताकि उनकी मदद की जा सके, उनकी समस्याओं का समाधान किया जा सके। अच्छा, आर्मी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स जो आपके अभी Current Affairs में थे, जैसे कि आप जानते ही हो, अभी हमारे दूसरे नंबर के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन बने? अनिल चौहान। पहले नंबर के बिपिन रावत जी थे जिनका निधन हो गया। आर्मी चीफ आप जानते ही हो मनोज पांडे हैं, ट्वेंटी नाइन्थ नंबर के बने। नेवल चीफ आपके आर हरि कुमार हैं और एयर चीफ मार्शल कौन है? विवेक राम चौधरी हैं। वैसे भारतीय तटरक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड फोर्स के डायरेक्टर जनरल हैं V S Pathania. Border road organisation के डायरेक्टर जनरल हैं राजीव चौधरी। अच्छा, यहाँ से भी एक प्रश्न बनता है अच्छा वाला कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन किस मंत्रालय के अधीन आता है? अब रोड समझ के इसको राजमार्ग मंत्रालय के अंतर्गत मत कर देना, ये रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। और एनसीसी के डायरेक्टर जनरल कौन है? गुरबीर पाल सिंह है। याद रखना ये पॉइंट्स, बढ़ते आगे।
चलो बताओ, अभी हाल ही में फ्लड हब नाम से एक प्लेटफॉर्म को किसने लॉन्च किया? तो आंसर होगा गूगल ने। तो जैसा कि नाम से क्लियर है, आप समझ सकते हो उसका क्या मतलब होगा। फ्लड का मतलब होता है बाढ़। तो बाढ़ का पूर्वानुमान लगाने के लिए कि बाढ़ कब और कहाँ पे आ सकती है, इसका पूर्वानुमान यानी कि पहले से पता लगाने के लिए गूगल ने फ्लड हब नाम से एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। अच्छा, यहाँ तो बाढ़ की बात हो गई। अगर आप चाहते हो कि मैं भूकंप का पहले से पता लगा लूँ तो उसके लिए भी एक Application न्यूज़ में आया था। प्रश्न इसके लिए ऐसे बनेगा आपका एग्जाम में कि भारत के पहले भूकंप मोबाइल Application को किसने लॉन्च किया था? तो आंसर होगा उत्तराखंड ने। और अगर डीप में जाके एग्जामिनर पूछ ले कि इस Application को किसने बनाया है, तो फिर आपका आंसर होगा आईआईटी रुड़की ने। और मैं आपसे पूछूं अगर कि दुनिया का पहला तैरता हुआ शहर बनाएगा कौन? साउथ कोरिया 2025 तक। अभी वैसे आपको याद हो तो गूगल ने महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए एक अभियान वगैरह शुरू किया था विमेन विल नाम से। वैसे चलो गूगल की बात है तो उसके बारे में ही जान लेते हैं। स्थापना इसकी होती है 4 सितंबर 1998 को। हेडक्वार्टर आपको मिलेगा कैलिफोर्निया यूएस में। और इसके फाउंडर दो जने थे, लैरी पेज और सर्जे ब्रिन। इसकी पेरेंट कंपनी अल्फाबेट है, याद रखना। और इसके सीईओ, गूगल के सीईओ और अल्फाबेट के भी सीईओ सुंदर पिचाई है। अच्छा, अगर एक प्रश्न मैं आपसे पूछूं कि अल्फाबेट ने किस नाम से एक नई रोबोटिक्स कंपनी को लॉन्च किया था, तो आंसर होगा इंट्रेंसिक। ये भी एक अच्छा प्रश्न है। वैसे अभी गूगल ने छोटे शहरों के स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए, उनकी मदद करने के लिए, उन्हें आगे बढ़ाने के लिए एक कार्यक्रम शुरू किया था स्टार्टअप स्कूल India नाम से। और जो गूगल है ये दुनिया की सबसे लंबी समुद्री केबल का भी निर्माण करेगा और उसका नाम क्या रखेगा? फर्मिना। तो ये सब याद रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए, अभी हाल ही में ईट राइट स्टेशन प्रमाणन से यानी कि सर्टिफिकेट से सम्मानित रेलवे स्टेशन कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा भोपाल रेलवे स्टेशन। तो अभी भारतीय रेलवे के भोपाल रेलवे स्टेशन को 11 नवंबर 2022 की बात है, अभी यात्रियों पैसेंजर्स को उच्च क्वालिटी, हाई क्वालिटी पौष्टिक भोजन प्रदान करने के लिए 4 स्टार ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेट दिया गया। अच्छा, ये ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेट क्या होता है? तो वो स्टेशन जो अपने यात्रियों को सुरक्षित और पौष्टिक भोजन प्रदान करते हैं उन्हें मिलता है ये ईट राइट स्टेशन सर्टिफिकेट। और कौन देता है? फसाई, यानी कि food safety and standard authority of India. वैसे इससे पहले भी ये सर्टिफिकेट कुछ और स्टेशंस को भी मिल चुका है, जैसे कि चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन हो गया, वडोदरा रेलवे स्टेशन हो गया, मुंबई का आ, मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन हो गया, और इस तरह से मुंबई का एक और है छत्रपति शिवाजी टर्मिनस, और एक दिल्ली का आनंद विहार टर्मिनल रेलवे स्टेशन हो गया। अच्छा, फसाई के द्वारा ये दिया जाता है, फुल फॉर्म हमने देख लिया, food safety and standard authority of India. इसकी स्थापना हुई थी 5 सितंबर 2008 को। इसके चेयरमैन कौन है? राजेश भूषण है और सीईओ एस गोपाल कृष्णन है। ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
फिर बताइए, अभी हाल ही में टी ट्वेंटी में 4000 रन बनाने वाले पहले क्रिकेटर कौन बन गए? तो आंसर होगा विराट कोहली। तो याद रखना, विराट कोहली ये 4000 रन बनाने वाले वर्ल्ड के पहले बैट्समैन बन गए हैं टी ट्वेंटी में। अभी हमने पढ़ा भी था, अक्टूबर महीने के लिए उन्हें ICC men's player of the month भी चुना गया था। अच्छा, टी ट्वेंटी से याद आएगा, अभी एक साल में, एक वर्ष में एक हजार टी ट्वेंटी रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने थे कौन? सूर्य कुमार यादव। अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में डेब्यू करने वाले सबसे युवा खिलाड़ी कौन बने थे? अयान खान, यूनाइटेड अरब अमीरात के। अभी तीसरे T twenty world cup for blind ये भारत में होगा और इसके ब्रांड एम्बेसडर बने थे युवराज सिंह। अभी 400 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने? तो आंसर होगा रोहित शर्मा। और आप जानते हो, महिला under 19 T twenty world cup का पहला संस्करण 2023 में खेला जाएगा साउथ अफ्रीका में। और 600 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी कौन बने? तो आंसर होगा किरोन पोलार्ड, जो कि वेस्ट इंडीज के हैं। और अगर पूछा जाए 600 टी ट्वेंटी विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज कौन बने? तो आंसर होगा वेस्ट इंडीज के ड्वेन ब्रावो। तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल के वीडियो में आपसे क्या प्रश्न पूछा था कि 2022 का 32वां बिहारी पुरस्कार ये किसे मिला? तो आंसर होगा डॉक्टर माधव हाड़ा को। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है और इन सभी का क्विज बना करके अपलोड कर दिया गया आपकी CRACK EXAM Application पे, वहीं पे इनकी PDF भी आपको मिल जाएगी। बाकी STATIC की क्विज और जनरल साइंस की क्विज भी आपको मिलेगी आपकी CRACK EXAM Application पे। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर सेशन अच्छा लगा और अभी तक आपने इसको लाइक नहीं किया, पहले इसको लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ में प्लीज एक बार शेयर जरूर कीजिएगा। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।